सदेना कीटि जोड़े ने सुप्रीम कोड दे वकील ने बहुत स्वागत है मैं हम तो अटा मेरी आवाज आ रही है तो अटे तक हां जी हां जी हां जी मेरी आधारी आपको जी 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 असी चर्चा कर रहे हैं में सवाल एसी कि जी की साथे कनून दे वेच एनफ प्रोविजन्स है गी है इस तरह दे स्टंट बाजी नू रोकन दे लेगी और ए लोग जड़े ट्रेफिक बैठके किसे भी फ्लाई ओवर बैठके रील्स बनाणियां शुरू कर दें दे हैं यह लगातार हो रहे हैं कि साथे को एनफ प्रोविजन्स नहीं है गी है विडॉंट आव इन दू लौ इस तरह का नहीं है लेकिन इस तरह की केसिस बहुत जादा सामने आ रहे हैं आपको ध्यान होगा अभी रीसेंट की खटना है अगस्टी चोहान की वह रील बना रहे था सडख पर और उनकी जान चली गया रील बनाते हुए ऐसी कई सारी घटना आती है डेलवे स्टेस्टेशन पर क्रॉस कर रहे होते है रेल वे लाइन और वहां पर ही रील बना रहे है और जान भी चली जाती है बिल्कुर और आजकल तो इतनी न्यूज आ रही है अभी रिसेंट एक घोली पर नॉड़ा से न्यूज आई पी सामने जिसमें की एक लड़का-लड़की स्चंट कर रहे थे उन पर फाइन भी लगाया था नॉड़ा पुलिस नहीं है हमारे देश में जो कि इसको पूरा रेगुलेट करे हलांकि इसमें कुछ IPC के सेक्श्षन हैarna जो की हम यूस कर सकते हैं जैसा कि पुलिस जो है वहीं इसमें उन सेक्शिंज को सेक्षन हैं यूज कंआर खूर अग्समेंपल आईपी सेक्शन है झाह, सेक्शन है टोनाइंट कर के यो कि एक तरह से पलिक भेला रहे हैं एक section है 294, अगर आप real बनाते हुए कोई obscene act कर रहे हैं, तो section 294 भी IPC का लग सकता है, otherwise मैं आपको या पर IPC का एक और section बताती हूँ, जो है endangering life of others, वो section 336 IPC है, मैं आपको पढ़के भी बताती हूँ, क्योंकि real बनाते हुए आप एक तरह सी दूसरे लोगों की जान भी खत section है, जो कहता है, whoever does any act so rashly or negligently as to endanger human life or the personal safety of others, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 months or with fine which may extend to 250 rupees or both. So, इस तरह के IPC के काफी सारे sections हैं, बट क्योंकि ऐसे लोगों पर case दरज होता नहीं है, इसलिए ये तरह के acts वो रुक नहीं रहे हैं, और दूसरी बात awareness भी नहीं है, ये जो real बना रहे हैं उनको ये मालूम ही नहीं है, कि हम ऐसा करके traffic rules का violation कर रहे हैं, IPC के इन sections का जो मैं इंसिडेंट लगातार हो रहे है, किर्ती जी और रुक भी नहीं रहे, ठीक है, awareness दो लोग कानूनी हैगी ये चार लोग कानूनी हैगी, असी पिछले 6 महीने देंसिडेंट चोकली है, कटो कट, तिन दर्जन मैं जो थोड़ी research कर रहे हैं, तिन दर्जन ता इस तरहां देंस नहीं हैगी और जे awareness नहीं हैगी, तब फिर उस strongly convict क्यों नहीं किता जान्दा, भी बाकिया नों भी समझाज़ाएगा आपने ये बहुत ही अच्छा सवाल उठाया है, कि अगर किसी एक case में बहुत अच्छे से कोई कारवाई हो जाए, और उसमें दिख जाए कि इसमें सज सब्सक्राइब करने वाले मिलियंस में लोग हैं, तो उनको इतना responsible act करना चाहिए कि उनको देख कर और लोग फॉलो करते हैं, और आजकल का जमाना ऐसा है कि आप सोशल मीडिया पर कोई एक रील चलती है, वो ट्रेंडिंग हो जाती है, तो सब लोग उसको फॉलो करने लग ही है, because people are following you, तो यहां पर awareness सिर्फ इस साइट से नहीं कि लोग की नजर से कुछ action हो तो ही इनको पता चले, awareness, social media influences में भी कहिन न कहीं, उनमें से ही कुछ लोगों नहीं यह awareness फिलानी चाहिए, that you are at a responsible position, आपको लोग फॉलो कर रहे हैं, तो आप इस तरह की act ना करें, otherwise आज ही अच्छा मुद्दा जैसे कि आप यहां पर इस तरह की debate कर रहे हैं, so यह भी एक awareness का ही तरीका है, आपकी इस debate से, जो लोग भी देख रहे हैं, उनको भी awareness मिल रही है, like आपने यहां पर मुझे as an advocate बुलाया, तो मैंने कुछ IPC के sections बताए, जो I think किसी को नहीं पता होंग अचनल, मैं तो अडो को आ रहे हैं, कुछ calleur नहीं किर्थी जी और को श्राया है यह का है रहे है, कौन बोल रहे हूं कित थो बोल रहे हैां सार जी जी लकी त místil जी जी खतरना के संट कर देने मुझे शाटका पर ऻke attitudes अगर एक्सिडेंट पाई हो देजी बेलकुल है जी यादर एक्सिडेंट हो पाई हो देने स्टेंट कर देने मौलकी फिल्म कारण है ठीक है बहुत शुक्रिया तो अड़ाप नहीं राए रखना लेज चर्चनों अगे वदा मांगे मिना गायन महाजन हरली इंसान नहीं ते क किर्थिया हूजा अच्छा किर्थी जी बहुत सारे दर्शक भी इससे राये दप्रगिटाबा कर रहे है के कुछ कारवाई है की जड़ीयों स्ट्रॉंगली होनी चाहिए धे गी और बहुत सारे केसे देबेच पुलिस चलान कर दिन दिया पर चलान कर न तो बाद भी श तर IPC के sections भी हैं जो की तर्ज हो सकते हैं विकास फाइन में देखिए अभी रिसेंट की एक न्यूज आई थी नॉइड़ा में 17,000 का फाइन लगाया था और उन लोगों ने फाइन भर दिया और वो चले गए अब social media influencers जो की अराम से fine भर सकते हैं जिनके लिए fine भरना कोई बड़ी बात नहीं है वो तो fine भर के फिर से ऐसा काम करेंगे विकास अगर उनको millions में views आ रहे हैं तो उनके लिए छोटा मोटा fine कोई बड़ी बात नहीं है इसलिए laws stringent इसलिए होने चाहिए ताकि आपको वो रोक सके अगर आप छोटा मोटा fine लगा देंगे तो उससे किसी को prevention नहीं होता है वो repeat करेंगे और दूसरे लोगों को भी जब यह दिखता है कि इसमें तो सिर्फ fine लगना है लेकिन हमारी real जो है वो famous हो जाएगी millions में views आ जाएगे तो famous होने के लिए थोड़े पैसे खर्च करना किसी के लिए बड़ी बात नहीं है इसलिए सिर्फ fine लगा देना is not enough IPC में जो sections already हैं उसमें अगर FIR होनी शुरू हो जाए ऐसे लोगों पर जो की अपनी भी जान खत्रे में डाल रहे हैं और लोगों की भी सड़क पर जान खत्रे में डाल रहे हैं और उनकी रील को जो देख रहे हैं उन वीवर्स को भी एक तरह से आप example दे रहे हैं कि वो भी आकर इस तरह के acts करें तो तीन तरीके से आपके जो acts हैं वो गलत हैं अगर पुलिस F.I.R. भी साथ में दर्ज करने लग जाएं और साथ में भले ही आपके बेलेबल सेक्शन हो लेकिन एक बार F.I.R. होने के बाद आरेश्ट हो व्यक्ति को बेल लेनी पड़े तो भी एक कम से कम एक example set होता है कि ने F.I.R. दर्ज हो सकती है आपके नाम पर पुलिसमें पर्चक कर सकता है तो उससे मुझे लगता है कि कुछ चेंज आ सकता है वेन F.I.R. भी स्टाट गेटिंग रिजिस्टर अगेंस इस पीपल अदर्वाइस फाइन जो है तब जाकी जो है एक example set होगा और दूसरा fine increase कर दिया जाए तो fine increase तुसी मतलब traffic rules दे according ही कर पाऊंगे इन अदेली अलग तो कोई होता नहीं बनाया जा पाएगा देखिया मुझे लगता है कि अलग भी बनाया जा सकता है सरकार चाहिए तो एक नया एक कानून भी बना सकती है specifically social media को regulate करने के लिए आजकल आप सिर्फ ये stunt बगेरा को अगर आप देखें उसके अलावा obscene acts भी आजकल if you open the instagram instagram पे कितने हैं जो आजकल obscene acts कर रहे हैं और millions of views आ रहे हैं तो अभी सरकार चाहे तो एक separate कानून भी बना सकती है जिसमें की stunt के लिए आप separate section बना दें traffic rules तोडने के लिए separate act बना दें जिसके अंदर एक separate section हो कि obscene act किया जाएगा तो ऐसा होगा और even सरकार ऐसा चाहे तो उनका provision ऐसा ला सकते हैं उनका जो account है वो हमेशा के लिए बंद हो सकता है इस तरह की stringent चीज़े भी हो सकती है बट देर एक बड़ी thin line है freedom of expression ते इस तरह नहीं है चीज़ां दे विचकार तुसी उन्हों segregate के में करोंगे के इस तुसी एदन दे कुछ ban impose कर देंगे कुछ भी कर देंगे तो तुसी जिड़ा समविदा आंदा basic article है उन्हों भी violate ना करो आपने बहुत अच्छा यह सवाल पूछा क्योंकि बहुत लोगों के मन में मेरी बात सुनने के बाद यह सवाल जरूर आ सकता है और मैं यहां पर इसलिए क्लारिफाइ कर दू कि Constitution में जो आर्टिकल है राइट तू स्पीच अन एक्सप्रेशन यह आपसल्यूट नहीं है रिस्ट्रिक्शन इंपोस किये जा सकते हैं वेन डैट राइट एक्सीड और इट वालेट सैनी लौ अगर वो राइट कोई लौ वालेट कर रहा है आपका right of freedom है आपका right to expression है लेकिन अगर वो इस तरह एक्सीड कर रहा है कि आप किसी लोग को तोड़ रहे हैं आप उसमें इस तरह की acts कर रहे हैं जो कि legally सही नहीं है illegal है या फिस समाज में गलत संदेश दे रहे हैं इस तरह कि मान लीजिए आप Instagram पर कोई ऐसे रील बनाते हैं जिसमें कि बच्चों को गलत तरीके से दिखाया जा रहा है explicit videos आज कल कितने कुछ इंफुएंसर जो अपने ही बच्चों के साथ में obscene videos बना रहे हैं अभी रिसेंटल इंस्टाग्राम पे एक लेडी का इंस्टाग्राम हैंडल पे काफी लोगों ने उसको रिपोर्ट भी किया था कि वो अपने बच्चे के साथ में obscene videos बना रहे हैं तो क्या ऐसे right of freedom और right of expression को क्या रोका नहीं जाना चाहिए क्या इस पर restriction नहीं होनी चाहिए so the right is there but that is not absolute restrictions can be imposed when any act is violating any law थोड़ा जाओ त्यांचे रखन दी लोड़ा मैं आ रहे हैं तो एक पॉलर ने एक वरियोंना नो मैं जोड़ना जी कौन बोल रहे है राकेश जी राकेश जी राकेश जी लगातार कर रहे हैं कि मैं इनना नो रोक्या जावे स्टूडिया देवे एच्वी मिना गायन महाजन और हलीन साने गायन अच्छा बींग डिजिटल जी जेनरेशन है तुसी हो देविच्छों होने हो ता ए जी कीर्थी होनी भी गल कर रहे है कि एक लौ इस तरहां दा कोई बंजे जड़ा रुके पर नाल नाल सनू ये भी त् रखना या सही कि किसे दी फ्रीडम आफ एक्सप्रेशन जड़ा तो अडियाजादी है ज़ी तो अनुसम बेदान बेसिक तो अनू अधिकार दिन दा मुल्क देवे च्रैन दा ओवी ना वाइलेट हो वे उन्हें ना दोमा चीज़ना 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 कि करो ही शुरू मीडिया दे उपर कई ऐघे एक कंपड़े ते लुपर बदल रहे हैं इसे एक आपने कल्चरी आ इंडियान सुसाइटी जड़ीया उसे अपने कल्चर करके अपने सब्यता करके पूरे विश्ष्व दार ने जानी जा दी है सो यह सारियां चीज़ा एड दी एंड उथे आके मुख दिया दट एवरीबडी जड़ा की इंफ्लेंसर एदनावे काम कार रहा है उन्हों एट लास्ट सिरफ और सिरफ और सिरफ फेम ही चाहिदा है और फेम देले हो कोश्र भी कार सागदा है उदेले कोई चीज चोटी नी यह है कोई चीज बड़ दी ना अन्हों नामी तार आ रहा है ना उनों सजा तार शरफ और सिरफ फ़र सिरफ फेम चाहिए था मांडे गाम्या करके फेम चाहिए अर यह जाना और तो सी जैनूर्वन लिगे रहोंगे लगे रहोंगे तो फेम जो मिलदा बत मिल जंड़ हमनो लगदे कि सबतों पहला पेरेंट्स मों अपने बच्चे नों देखना जाएदा त्रीक है बहुत शुक्री है तोड़ा हरलीन गायन और कीर्थी जी वक्त कडंदली और प्रुग्राम देच जुडंदली बहुत शुक्री है